क्या हम doxycycline प्रेगनेंसी के वक्त दे सकते हैं? क्या हम doxycycline क्लेमाइडिया के इन्फेक्शन में दे सकते हैं? क्या हम doxycycline को अमोक्सिसिलिन के साथ दे सकते हैं? अगर कॉन्ट्राइंडिकेटेड है तो क्यों है? इन सभी सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो मैं हूं डॉक्टर अजय और चलिए बात करते हैं doxycycline की। Doxycycline एक वाटर सोल्यूबल टेट्रासाइक्लिन है, ठीक है। वो किल करता है और प्रिवेंट करता है ग्रोथ को ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया से मोस्टली, ठीक है। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यूजुअली आप लोग जानते होंगे कि ये थर्टी एस जो आर एन ए है उसको इनिबिट करता है और प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिशन करता है, ठीक है। ये सेल वॉल पे एक्ट नहीं करता है, प्रोटीन सिंथेसिस इनिबिटर है, ओके। इसे हम एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से करते हैं, तो हम usually two to three hour before और आफ्टर कंज्यूमिंग एनी सप्लीमेंट और drug like magnesium, zinc, calcium, aluminium, iron और सोडियम बाइकार्बोनेट से अवॉइड करते हैं, क्योंकि इसका एब्जॉर्प्शन डिक्रीज होता है, ठीक है। मिल्क के साथ भी इसे अवॉइड करते हैं। ये एक जो चीज़ है वो इम्पोर्टेंट है, आपको याद रखना है, क्योंकि नॉर्मली लोग मिल्क के साथ इसे मेडिसिन को लेते हैं। ये मेडिसिन मिल्क के साथ आपको अवॉइड रखनी है, ठीक है। इसका डोज की बात करें तो मोस्टली 100 mg twice daily के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। Indication जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्टली हम यूज़ करेंगे रिकेट्सियल इन्फेक्शन में, ठीक है। आजकल जो यूज़ हो रही है ना वो सिर्फ रिकेट्सियल इन्फेक्शन के लिए यूज़ होती है, बाकी के लिए काफ़ी रेजिस्टेंस डेवलप हो गया है। टाइफस और रिकेट्सिया में हम अभी भी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। एक्ने के treatment में भी यूज़ कर रहे हैं, मलेरिया के प्रोफाइलेक्सिस में यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। मलेरिया का जो प्रोफाइलेक्सिस है जिसमें हम एक से दो दिन बिफोर ट्रेवलिंग और कम से कम one month after coming home, ठीक है, इस पीरियड में हम प्रोफाइलेक्सिस में मलेरिया में अभी भी दे रहे हैं। कुछ स्किन इन्फेक्शन में यूज़ हो रहे हैं, एस टी डीज़ में यूज़ हो रहे हैं, मोस्टली क्लेमाइडिया के लिए, ठीक है। क्लेमाइडिया के लिए हम यूज़ करते हैं आज भी doxycycline और इफेक्टिव है। गोनोरिया के लिए यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि रेजिस्टेंस काफ़ी है, ठीक है। और गोनोरिया के लिए जो डोज है वो भी हम बहुत बढ़ा के देते हैं, 300 मैक्सिमम डोज होता है, पर उसके लिए 600 भी बहुत काफ़ी बुक्स में लिखा हुआ है, इसलिए हम अवॉइड करते हैं गोनोरिया के केस में, ठीक है। मोस्टली काफ़ी दूसरी medicine है जो हम यूजली प्रिस्क्राइब करते हैं। लाइम डिजीज़ है, कॉलेरा के आउटब्रेक में दे सकते हैं और माइकोप्लाज्मा के लिए अच्छा है, ठीक है, टुलेरिया में के लिए अच्छा है। तो मोस्टली आजकल कॉमनली यूज़ नहीं हो रही है, काफ़ी रेजिस्टेंस टेट्रासाइक्लिन है और रिकेट्सिया में काफ़ी यूजली नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। Adverse effect की बात करें तो इसका एक Adverse effect जो कि आपको याद रखना है, टूथ डिकलरेशन, ठीक है। अगर आप Doxycycline लेते हो ना तो वो डिपॉजिट होती जाती है ग्रोइंग टीथ में, तो अगर आप बच्चों में दे रहे हो ना काफ़ी लंबे समय तक तो उनके टीथ में डिसकलरेशन हो जाएगा और वो परमानेंट रहेगा, इसे आप हटा नहीं सकते, ठीक है। इसलिए बच्चों में 12 साल से कम एज के ग्रुप में हम अवॉइड करते हैं। इसी तरह से प्रेगनेंसी में भी अवॉइड करनी है, क्योंकि प्रेगनेंसी में जब न्यूबॉर्न बेबीज़ के जो बोन्स और टीथ ग्रोथ होते हैं ना, उन बोन्स के अंदर और बोन्स को सही से फॉर्म होने से रोकता है, ठीक है। तो प्रेगनेंसी में इसे अवॉइड करना है, रीज़न बता दिया है मैंने क्यों, और बच्चों में भी अवॉइड करना है, ठीक है। बाकी Adverse effect तो माइल्ड डायरिया, फोटोसेंसिटिव नोजिया इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट है टूथ डिस्कलरेशन का, ठीक है। Contraindication आपको याद रखना है प्रेगनेंसी में, ठीक है, और बारह साल से कम एज में, ठीक है। टेट्रासाइक्लिन की जिनको एलर्जी है, और ये पेनिसिलिन और आइसोट्रेटिनोइन के साथ भी हमको कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। पेनिसिलिन के साथ क्यों? मोस्टली अमोक्सिसिलिन एम्पीसिलिन के साथ नहीं है, पर पेनिसिलिन के साथ है जो प्रीवियस आते हैं ना उनके, क्योंकि ये उसका एब्जॉर्प्शन या इफेक्टिवनेस रोकता है, ठीक है। तो कंबाइन करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। आइसोट्रेटिनोइन के साथ ध्यान रखना है, क्योंकि एक्ने में हम आइसोट्रेटिनोइन देते हैं, कभी-कभी एंटीबायोटिक के तौर पे doxycycline भी रिकमेंड कराई जाती है, ठीक है। अगर आइसोट्रेटिनोइन के साथ doxycycline मिक्स करता है ना, तो ये सूडो ट्यूमर सेरिब्राई कोज करता है, ठीक है, increase pressure in the brain, ये याद रखना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको इन दोनों का कॉम्बिनेशन कभी भी अवॉइड करना है, हर बार अवॉइड करना है, तो कभी भी नहीं देना है, ठीक है। रिलेटिव में क्या हो सकता है, लीवर डिजीज़ हो सकता है, यीस्ट इन्फेक्शन की हिस्ट्री हो, किडनी डिजीज़ हो, कोलाइटिस हो, क्योंकि गट बैक्टीरिया काफ़ी चेंज करता है, ठीक है। तो गट में इन्फेक्शन है उसमें मोस्टली अवॉइड करेगा, ल्यूपस में और ब्लड डिजीज़ में और माइस्थेनिया ग्रेविस में, ठीक है। तो ये था, हमने शॉर्ट में डिफाइन किया किस चीज़ में अवॉइड करना है, किस चीज़ में दे सकते हैं। इसी तरह से आप अगर एक हेल्थ केयर प्रोवाइडर हो, हेल्थ केयर इन्फॉर्मेशन को और जानना चाहते हो, तो एक प्रिस्क्राइबर मैंने लिस्ट डाउन की है। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं खुद उस प्रिस्क्राइबर को यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छी है। अगर आप डॉक्टर हो, बी एच एम एस हो, नर्सिंग ऑफिसर हो, आप कुछ सीखना चाहते हो ना, तो आपके लिए वो काफ़ी अच्छी है। मैंने इसी तरह से सारी टेबलेट्स, सारी मोस्ट कॉमनली यूज ड्रग्स के डिटेल्स मैंने वीडियो बनाई है, आप प्लीज़ जाके देखिएगा, क्योंकि आप जो यूज़ कर रहे हो वो कहाँ करनी चाहिए, क्या चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, अगर यही नहीं पता होगी तो, तो आप एक आंख बंद करके तीर मार रहे हो उसी बराबर होगा, ठीक है। तो थैंक यू.